नए कृषि कानूनों के खिलाफ आंदोलन कर रहे किसानों और केंद्र सरकार के बीच आज मंगलवार को हुई बैठक बेनतीजा रही। अब परसों एक बार फिर किसान नेता और सरकार के बीच बैठक होगी। बैठक से बाहर आए दो किसान नेताओं ने कहा कि उन्होंने सरकार के प्रस्ताव को ठुकरा दिया है और इसलिए बाहर आ गए हैं। आपको यहां बता दें कि कृषि कानूनों के खिलाफ आंदोलन कर रहे किसानों से मंगलवार को केंद्र सरकार ने दो फेज में करीब तीन घंटे तक बातचीत की। नतीजा कुछ नहीं निकला। दो घंटे के पहले फेज में सरकार ने किसान प्रतिनिधियों के सामने मिनिमम सपोर्ट प्राइस पर पावर प्रेजेंटेशन दिया। उनके सामने प्रस्ताव रखा कि नए कानूनों पर चर्चा के लिए कमेटी बनाई जाए, इसमें केंद्र, किसान और एक्सपर्ट शामिल हों, पर बात नहीं बनी। दूसरे दौर में तय हुआ कि अगली बातचीत तीन दिसंबर को होगी। मीटिंग के बाद कृषि मंत्री नरेंद्र तोमर ने कहा कि बातचीत अच्छे माहौल में हुई। हमने किसानों से आंदोलन खत्म करने की बात कही, पर यह फैसला किसान ही करेंगे। हमने कहा कि कमेटी बना दे, पर किसान चाहते थे कि सभी लोग मिलकर ही बातचीत करें। तोमर के बयान के बाद प्रतिनिधिमंडल में शामिल किसान नेता चंदा सिंह ने कहा, हमारा आंदोलन जारी रहेगा, हम कुछ तो हासिल करेंगे, भले गोली हो या फिर शांतिपूर्ण हल। हम आगे भी चर्चा के लिए आएंगे। केंद्र सरकार उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, हरियाणा और दिल्ली से डेलीगेशन से चर्चा करेगी। सरकार के बुलावे पर किसानों ने कहा था कि वे मीटिंग के लिए इसलिए तैयार हुए क्योंकि इस बार सरकार ने कोई शर्त नहीं रखी। आपको बता दें कि तीन बजे से शाम पांच बजे तक पहले दौर की मीटिंग हुई। इसके बाद करीब छह बजे फिर चर्चा शुरू हुई और करीब तीस मिनट में खत्म हो गई। हरियाणा के निर्दलीय विधायक और सांगवान खाप के प्रमुख सोमवीर सांगवान ने खट्टर सरकार से समर्थन वापस ले लिया है। चरखी दादरी में सांगवान ने कहा, किसानों पर हुए अत्याचारों को देखकर मैं सरकार से अपना समर्थन वापस लेता हूं। सी ए ए के खिलाफ शाहीन बाग के प्रदर्शन में शामिल हुई बयासी साल की बिल्किस बानो को पुलिस ने हिरासत में ले लिया था। वे किसानों के प्रदर्शन में शामिल होने सिंधु बॉर्डर पर पहुंची। बता दें कि सरकार ने सोमवार देर रात किसानों को बातचीत का न्योता भेजा था। कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने कहा था कि जो किसान नेता तेरह नवंबर की मीटिंग में शामिल थे उन्हें न्योता दिया गया है। हालांकि इस पर विवाद हो गया। दरअसल कृषि विभाग के सचिव की तरफ से जारी हुए न्योते की चिट्ठी में बत्तीस किसानों के नाम थे। ये सभी पंजाब के किसान नेता थे। ये हरियाणा के अपने साथियों का नाम भी शामिल करने का दबाव बनाने लगे। इसके बाद न्योते में हरियाणा से गुरनाम चढ़ूनी और मध्य प्रदेश से किसान नेता शिव कुमार शर्मा कक्का जी का नाम शामिल किया गया।
सरकार पहले इस बात पर अड़ी थी कि किसान तीन दिसंबर को बातचीत के लिए आए। सोमवार को सरकार ने यह जिद छोड़ दी और एक दिसंबर दोपहर तीन बजे बत्तीस किसान नेताओं को बातचीत का न्योता भेजा। इससे पहले सरकार ने किसानों से कहा था कि वे प्रदर्शन खत्म कर बुराड़ी आ जाएं तो बातचीत पहले भी हो सकती है। वहीं बताते चले कि नए कृषि कानूनों के खिलाफ पिछले सात दिनों से दिल्ली की सीमाओं पर हजारों की संख्या में किसान जमे हुए हैं। इस बीच आज किसान नेताओं और सरकार के बीच हुई बैठक बेनतीजा रही। किसान नेताओं ने कमेटी के मुद्दे पर कहा कि कमेटी बना लीजिए, आप एक्सपर्ट भी बुला लीजिए, हम तो खुद एक्सपर्ट हैं ही, लेकिन आप ये कि हम धरने से हट जाएं ये संभव नहीं है। अभी इस पर और चर्चा होनी है। किसानों को कमेटी पर कोई आपत्ति नहीं, लेकिन उनका कहना है कि जब तक कमेटी कोई निष्कर्ष पर नहीं पहुंचती और कुछ ठोस बात नहीं निकलती, उनका आंदोलन जारी रहेगा। Samachar Express की रिपोर्ट।
आज किसान यूनियन के नेतागण आए थे और भारत सरकार ने तीसरे दौर की वार्ता आज संपन्न की। वार्ता काफ़ी ठीक रही और एक दूसरे के प्रति काफ़ी समझ बनी है और हम सब लोगों ने यह तय किया है कि अब परसों वार्ता का चौथा चरण शुरू होगा और परसों तक ये लोग भी इशू अपने लेकर आएंगे और उन पर बिंदुवार फिर चर्चा की जाएगी।
क्या किसी तरह की कमेटी के सुझाव आप लोगों ने दिया, किसानों ने माना, इस पर तय हो गया है?
नहीं नहीं, सामान्य तौर पर हम सब लोग चाहते थे कि एक छोटा ग्रुप बने, लेकिन सभी यूनियंस का कहना यह था कि सब लोग एक साथ मिलकर बात करेंगे, तो सरकार को सबसे मिलकर बात करने में भी कोई आपत्ति नहीं।
क्या लगता है कि सरकार ये प्रदर्शन को समाप्त करा लेगी, किसानों को खुश कर लेगी?
स्वाभाविक रूप से हम तो किसान भाइयों को ये आग्रह करते ही हैं कि वो आंदोलन स्थगित करें और वार्ता के लिए आएं, लेकिन ये फैसला करना किसान यूनियन पर और किसानों पर निर्भर।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड Subscribe करें। धन्यवाद।
J B D Banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace Rajgharana and the finest banquet hall Jyoti Garden. World class catering, centrally air conditioned, lush green lawns, state of the art lighting.
A perfect venue for wedding, launching and parties. Rajgharana and Jyoti Garden at J B D Banquets Enterprise.